दोस्तों बजाज के तरफ से एक लेजनेरी बाइक आती है जो कि है पलसर 220 अब मुझे पता है कि यह जो बात है यह आपको पहले से पता थी अब कंपनी के दरफ से दोस्तों इस बाइक को एक बाद डिसकंटिन्यू कर दिया गया था बीच में अब पबलिक के दिमांड पर फि बाइक के बाइक के साथ जुरी हुई है अगर सब कुछ की बारे में आपको जाना है तो आप जो है कैनल पर जाके पुराने वीडियो देख सकते हैं हमने लगबग 220F के ऊपर हर्टरी का वीडियो किया हुआ है अब दोस्तों अगर आए मुद्दे की बात पर कि 23 में खड़े हो के 220F में आपको क्या क्या नहीं चीज़े देखने को मिलती है तो पहली और आखरी चीज जो है क्योंकि दोस्तों इंजिन के मामले में ही यहां पर हमें अपडेट देखने को मिल जाती है बीए सिक्स का फेस टूर जो नॉम से दोस्तों उसको जो है सपोर्ट करती है यह यहां पर हमें ओभी टू सेंसर के साथ इंजिन आते होए दिख जाता है इटोंटी फ्लेक्स फ्यूल जो जो है इस इंजिन को सपोर्ट करेगी कोई भी दिखकत इसमें नहीं आने वाली बागे दोस्तों एंजिन जो है दोस्तों वहां पर हमें 220 CC का सिंगल सिलिंडर ओयल कूल इंजिन दे कटा दिया गया है अभी यहां पर DTSI नहीं आती है कुछ-कुछ बाइक में जैसे की दोस्तों 150 हो गया 125 हो गया बर दोस्तों 228 यहां पर हमें अभी भी जो है DTSI देखने को मिल जाती है मैक्स पार दोस्तों यह बाइक आपको जेहरय करके देगी 20.11 ब्रिक होर्स पाओं एट 8500 RPM पर दोस्तों मैक्स टॉवक्स टॉवक्स गेर बाक्स देखने को मिल जाती है पुलसर 220F का एक सक्सेसर बाइक आता है जो कि एफ 250 उसमें भी 5-speed gearbox आता है अब दोस्तों बहुत साइब लोग जो इसको लेके बहुत सब्सक्राइब कर रहे थे कि पर मुझे अभी भी दोस्तों लगता है कि 5-speed gearbox जो है वह सफिशेंट है मतलब कि ऐसा कुछ नहीं होता कि 6-speed gearbox मिलने से बहुत बढ़ा कुछ यहां पर हो जाता है बागे दोस्तों इस बाइक में हमें काफी बढ़िया 15 लीटर का जो ही यहां पर हमें देखने को मिल जाती है माइलेज भी इसमें आपको ठीक ठाक देखने को मिलती है 35 के मिल जाती है तो राइडिंग जो है वह काफी यहां पर बढ़िया निकल के आ जाता है और एक खास चीज है दोस्तों इस बाइक की जो इंजिन है वह तो मतलब आपको तो पता चल दी रहा बाकि इस बाइक की अगर सेफटी की बात करो तो यहां पर दोस्तों हमें जो है सिंगल चाहिए लेभी इसका सपोर्ट देखने को मिल जाती है और पीछे के तरफ थोड़ी सी छोटी 230 अम की यहां पर डिस्क साइज देखने को मिल जाती है बाकि अगर आप मुझसे पूछे दोस्तों की will size यहां पर क्या आती है जहां पर डोनों ही तरह यान की बोतेम में हमें 17 इंच की यहां पर 1336 देखने को मिल जाती है अब बाइक जो दॉसकी रियर की घडटी की बात करो यारिक की चैसी की तो यहां पर हमें double cradle down tube chassis देखने को मिल जाती है और दोस्तों उसके चलते इस बाइक की करवेट जो है एक 200C के बाइक के होने के बाबजूद भी काफी कम निकल के आ जाता है इस बाइक का करवेट दोस्तों जो है 160 kg के आसपास यहां पर निकल के आ जाती है अब दोस्तों यहां प तरफ हमें दोस्तों tubeless tire देखने को मिलती है और यहां पर I guess यहां पर MRF की हमें tire देखने को मिल जाती है जिसकी quality काफी यहां पर बढ़िया निकल के आ जाती है suspension की अगर बात करूं दोस्तों front में हमें telescopic folks देखने को मिलती है और पीछे के तरफ हमें adjustable nitrox की tuning shock absorbor देखने को मिल जाती है अब दोस्तों मैं adjustable इसलिए कह रहा हूँ कि इस bike की जो rear suspension है इसको आप 5 step तक यहां पर adjust कर पाएंगे adjust करके दोस्तों इसको आप थोड़ी से जो आपने हिसाब से इसको soft या फिर hard कर सकते है इसके बाद अगर बात करूं seat height की दोस्तों तो इस bike की seat height भी हमें बहुत जादा देखने को नहीं मिलती है 795 mm के आसपास जो यहां पर seat height दिया जाता है और बाइक में जब आप बैठते है तब दोस्तों बाइक काशे जादा narrow feel होता है तो उस हिसाब से आपकी पैर बगेरा जो है जमीन को आराम से टच करने वाली है वहां पर कोई भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली है Ground Cleansies Bike की 165M के आसपास हमें देखने को मिल जाती है जो की Indian Roads की साब से ठीक ठाक यहां पर देखने को मिल जाती है जहां पर दोस्तों जो digital part है वहां पर हमें speedometer देखने को मिल जाता है और दोस्तों जो RPM की काटा आता है वो हमें analog में देखने को मिल जाती है और जो digital part आता है वहां पर दोस्तों हमें ABS की light, neutral की light, high beam, low beam की light आ जाती है, engine malfunction की दोस्तों light आ जाती है और यहां पर दोस्तों distance to empty जै कि LED कर दे तो बात ही कुछ अलग हो जाएगा पर दोस्तों अभी के लिए यहां पर हमें हैलोजीन प्रोजेक्टर एड़ लैंप देखने को मिलती है पीछे की तरफ जो टेल लैंप मिलता है वह भी दोस्तों पलसर की ऑथेंटिक जो है यहां पर टेल लैंप देखने को मिल जा जाता है जिससे आपकी सेफटी जो है वह हो जाती है अगर फाइनली बात करूं यह जो इट्वेंटी वाला मॉडल है इसको खरीदने के लिए आपको जो है कितना खर्च करना पड़ेगा तो और कोलकाता की दोस्तों इस बाइक की प्राइज निकल के आ जाती है 1,73,000 के आस जाते हैं। कि तो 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 जाती हैं।